मेरी आपसे गुजारिश है अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्द इससे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबा दें धन्यवाद आप सभी दर्शकों को मुश्ताक श्रीफ का प्यार भरा आदाब आज हम चलते हैं उडिसाराज्य के गंजाम जिले का दूसरा बड़ा शहर चत्रपूर इसे हम गंजाम जिले का दिल भी कहते हैं क्यूंकि चत्रपूर गंजाम जिले का मुख्याला है चत्रपूर आकर आप अपने आपको धन्य महसूस कर सकते हैं क्यूंकि यहां की लिट्रसी यानि शाक्षरता दर 90% है यानि देश की शाक्षरता दर से 30% ज्यादा वैसे तो चत्रपूर गंजाम जिले के लिए काफी मश्वूर है यहां पर गंजाम जिला के कलेक्टर सब कलेक्टर बीयार डीये और बहुत सारे अला अधिकारी के ओफिसस भी हैं और घर भी हैं गंजाम जिला के लिवासी अपने पूरे जीवन काल में कम से कम एक बार चत्रपूर तो जरूर आते हैं चाहे आर्क्टियों से ड्राइविंग लाइसंस लेना हो या गाड़ी का रिजिस्ट्रिक करनी हो या फिर शादी को पंजिकरूत करना हो या फिर घर, जमीन, जायदात को रिजिस्ट्रिक करनी हो तो चत्रपूर धाम की दर्शन आपको अवश्य करने हुए सन 2011 के जन गरना के अनुसार यहां की कुल अबादी तक्रीबन 22,000 है रशाशन ने चत्रपूर में उडिसा के कुछ प्रमुक महान विक्टित्व और स्वतमत्रता सैनानियों के सन्मान में हमारी नई ग्री को उनसे परिशित कराने की कोशिश की है जिनमें सबसे पहले हैं उडिसा को उडिसा बनाने वाले मधुबावू यानी उत्कड़ गोर्वो मधुसुदमदास इनके बाद हैं रमुक सुदमदरता सैनानी और उडिसा के पहले चीफ मिनिस्टर उत्कड़ के सरी हरी कुछ नोंताब महस्त बारा साल के उम्र में देश के लिए शहीद होने वाले बाजी रवूत महान समाच सेवी और समाच सुधारक हम सब के प्यारे उत्कोड़ मणी गोपबनुदास महान स्वतंतरता सैनानी और आईको बिद्रों के सुत्र धर बक्षी जगवन रूँ स्वतंतरता संग्राम के महरती जोई राजगुरु मुहापतरु संस्क्रिट के विद्वान, पूरी मंदिर के पुजारी और सिपाही विद्रों के सिपाही चक्खी खुटिया स्वतंतरता संग्रामी, नौन कॉपरेशन भूमेट और नमत सत्तिर्धाने भाग देने वाली मा रमादेवी चत्रपुर में बहुत सारे मंदिर हैं जिनमें राम मंदिर, जगनात मंदिर, काली मंदिर, साई मंदिर प्रमुक हैं यहां के लोग काफी धार्मिक हैं और शांतिय प्रियेगें, साधरन जीवन जापन करना ज्यादा पसंद करते हैं साल में एक बार चत्रपुर महत सो देवी बहुत ही धुमधाम से मनाये जाता है यहां पर मुस्लिम आबादी लगढ़ 2% से भी कम हैं लेकिन यहां पर बहुत पुरानी मस्जिद है चत्रपुर के आसपास बहुत सारे खेत खलियान हैं और छोटे मोटे गाउं भी यहां पर साग, सब्जी, किफायती दान पर मिल जाते हैं और वेराइटी ओफ वेजिटेबल से अगल बगल के गाउं से लोग चत्रपुर रोज किसी ना किसी काम पी यह आते ही रहते हैं चत्रपुर टाओ काफी साख और सुद्दर से हैं और हाँ ही वेशाशन के द्वारा इसे काफी खुशुदत बढाये गया हैं क्योंकि बरंपुर सिटी चत्रपुर से 24 किलोमेटर की दूरी पर है लोग बार खरीदारी के लिए बरंपुर को ज्यादा प्रफर करते हैं इसका कतई ये मतलब नहीं चत्रपुर का मार्केट किसी से कम है यहां पर जरूरत की हर छोड़ी बड़ी चीज उपलब जाएं आप अगर खाने पीने के शौकीन है तो यहां आपको इडली, दोस्वा, वड़ा, चाइनीज और धेरों आप्शन खाने के लिए मिल जाएंगे वैसे पुरे उडिसा में लोग भोजन प्रिया हैं आप इनकी सेहत देखकर अन्दाजा लगाई सकते हैं वैसे भोजन खाम झाने लाएंगे चाइनींपे रड़ा, वीज खानेlvania रम्हें आपकश, जाए्टर में आपको। यहां पर बच्चों के लिए अच्छे-च्छे स्कूल्स, साइंस कॉलेश और बहुत पड़ी लेडरी भी है और आलबिलता के लिए मॉडर्न एकुप्मेंट से भरा जिम्धी तो गुर्गे आसपास फेरों सारे परेटर्स तल हैं सबसे नज़्दिक तो तामपरा लेख है इसके अलावा बहुत सारे मंदिर हैं और लोग गुपालपु जाना भी ज़्यादा पसंद करते हैं यह था एक छोटा सा प्रयास आप को छत्रपूर से परिकित कराने का वीडियो पैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं विलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई